Hey everyone, welcome back to the channel. तो सब्जेक्ट चल रहा है हमारा सोशल एंड preventive pharmacy. तो नेक्स्ट हमारा जो थर्ड यूनिट का टॉपिक है तो वो हमारा pulse polio programme है। इसके अलावा और भी टॉपिक इसमें दो तीन बचे हुए हैं, तो आज ही आज में हम इसे कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि pulse polio programme क्या होता है। तो pulse polio programme क्या है, पोलियो की जो वैक्सीनेशन होती है उसके लिए ये प्रोग्राम जो है चलाया गया था। पोलियो एक तरह की डिजीज होती है जो बच्चों में देखने को मिलती है। तो जब वो छोटे होते हैं तो उन्हें पोलियो की दवा जो पिलाई जाती है, यानी वैक्सीनेशन उनका किया जाता है। तो वही जो हमारा वैक्सीनेशन वाला जो प्रोग्राम है, पूरा सिस्टम है, तो उसी को हम pulse polio programme कहते हैं। तो पोलियो का मतलब तो आपको पता ही है, लेकिन यहाँ पे जो पल्स वर्ड है इसका मतलब होता है कि वैक्सीनेशन फॉर ऑल चिल्ड्रंस, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे बोल सकते हो। तो pulse polio programme में क्या है, पोलियो का वैक्सीनेशन किया जाता है। चलिए देख लेते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे। तो ये जो प्रोग्राम है पल्स पोलियो का, तो इसे लॉन्च किया गया था 1995 में इंडिया में, ठीक है। और इसे क्या है, दो बार चलाया जाता है, यानी दो बार पोलियो का वैक्सीनेशन किया जाता है एक साल में। तो आपने देखा होगा कि आपके यहाँ भी अगर छोटे बच्चे होंगे तो लगभग एक साल में हर छः महीने बाद क्या है, पोलियो की दवा या ड्रॉप्स पिलाने के लिए आते हैं हर घर में जाके। तो ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और देख लेते हैं हम थोड़ा सा। तो यहाँ पे जो नेशनल इम्यूनाइजेशन जो डे है हमारा, ठीक है, जिसे हम नेशनल इम्यूनाइजेशन डे बोलते हैं, तो उस दिन को जो है कंसीडर किया जाता है immunisation schedule for pulse polio. यानी कहने का मतलब है कि जो नेशनल इम्यूनाइजेशन डे है, ठीक है, तो उस दिन क्या है, हम immunisation schedule for pulse polio भी हम उसे बोल सकते हैं, क्योंकि उस दिन जो है पोलियो की जो वैक्सीनेशन है वो पूरे देश भर में की जाती है। तो जो बच्चे होते हैं जो पाँच साल से कम उम्र है उनकी, तो उनको जो है पोलियो की ड्रॉप्स वगैरह प्रोवाइड की जाती हैं, है ना। और ये जो है national and sub national immunisation programme के अंतर्गत ही आती हैं, ठीक है। तो जब भी क्या है नेशनल या फिर सब नेशनल जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम होता है, तो उस दिन क्या है जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं पाँच साल से जिनकी एज कम होती है, तो उन्हें जो है पोलियो की वैक्सीनेशन दी जाती है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, during each national immunisation day approximately 172 million childrens are immunise, ठीक है। तो ये जो डे आता है हमारा नेशनल इम्यूनाइजेशन डे, जिसे हम एन आई डी बी बोलते हैं, तो इस दिन जो है 172 मिलियन चिल्ड्रंस को जो इम्यूनाइज किया जाता है, यानी उन्हें पोलियो की वैक्सीनेशन दी जाती है। एक और इसमें पॉइंट की हम बात करें, on February 24, 2012 the World Health Organization remove the name of country India from the list of country with active transmission of endemic wild polio viruses, ठीक है। डेट है हमारी 24 फरवरी 2012। तो उस दिन क्या है, इंडिया को जो है उन कंट्रीज की लिस्ट में से बाहर निकाला गया था जिसमें क्या है कोई भी active transmission of endemic wild polio virus, ठीक है। तो यानी जिसमें कोई भी एक्टिव ट्रांसमिशन वाला जो पोलियो वायरस है तो वो जो है नहीं था, ठीक है। प्रिंसिपल्स की अब बात कर लेते हैं थोड़े ना, तो it only affect humans and there are no animal reservoir, ठीक है। क्योंकि पोलियो को एलिमिनेट करना जरूरी इसलिए हो जाता है क्योंकि ये क्या केवल ह्यूमंस को जो अफेक्ट करती है, इसका जो कोई भी जो सिम्टम्स वगैरह वो क्या है एनिमल्स में हमें देखने को नहीं मिलता है, और ना ही जो पोलियो वायरस होता है तो उनका रिजर्वर किसी एनिमल के अंदर होता है। तो ये केवल ह्यूमंस में ही जो फैलता है, बाकी एनिमल्स से उसका कोई लेना देना नहीं है। सेकेंड पॉइंट की हम बात करें, the virus is only able to live in the Atmosphere for a very short time, ठीक है। तो जो वायरस है वो क्या है एटमॉस्फेयर में कुछ ही टाइम के लिए ज़िंदा रह सकता है, इसलिए वो क्या है अपना जो होस्ट है वो क्या है ह्यूमन को बनाता है ताकि वो लंबे समय तक जो है रह सके, यानी ज़िंदा रह सके। There is a safe inexpensive vaccine. तो यहाँ पे क्या है, हाँ, जो पोलियो वायरस की जो वैक्सीनेशन भी अवेलेबल है, ठीक है, तो वो क्या सेफ भी है और साथ में क्या है इनएक्सपेंसिव है, यानी सस्ती भी है, एक्सपेंसिव नहीं है। तो ये इसके कुछ प्रिंसिपल्स हो गए। नेक्स्ट हम बात करें national programme of pulse polio and its functioning. तो प्रोग्राम के बारे में थोड़ा और डिस्कस करते हैं, इसकी फंक्शनिंग वगैरह देखते हैं कि कैसे ये फंक्शन करता है। तो सबसे पहले हम बात करें कि इसे इंडिया में 1995 में लॉन्च किया गया था और उस टाइम पे जो है लगभग कितने 50,000 जो केसेज हमें एनुअली देखने को मिलते थे पोलियो वायरस के। तो फिर आता है 1997, तो ये वो वाला समय है जब क्या पोलियो की जो मॉनिटरिंग वगैरह करना शुरू किया गया था, यानी उसका सर्विलेंस स्टार्ट हुआ था। और फिर जो ऐसे जो फंडिंग वगैरह भी प्रोवाइड कराई गई थी नेशनल मॉनिटरिंग प्रोग्राम, ठीक है। तो इससे क्या है फिर जो आइडेंटिफिकेशन वगैरह है पोलियो वायरस ट्रांसमिशन का, तो ये काम जो शुरू किया गया था। थर्ड हम पॉइंट की बात करें तो the last treatment for wild virus type two was recorded in India 1999, ठीक है। तो अगर हम सबसे लास्ट ट्रीटमेंट की बा, की बात करें तो जो पोलियो वायरस का जो टाइप टू वर्जन था तो इसे जो है 1999 में जो है सबसे आखिरी बार देखा गया था, सबसे आखिरी बार देखा गया था। फोर्थ की हम बात करें पॉइंट की तो 2005 में India was the first country to use a monovalent type one vaccine and implement a bivalent vaccine in 2010। तो सबसे पहले 2005 में क्या है, इंडिया ने सबसे पहले जो मोनोवैलेंट टाइप वन जो वैक्सीन है उसका यूज किया था। उसके बाद क्या है बाईवेलेंट वैक्सीन जो है 2010 में इंप्लीमेंट की थी। तो ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गए और कुछ फंक्शनिंग हो गई इसकी, तो ये बस आपको याद रखने हैं। और अब हम फंक्शनिंग की बात कर लेते हैं तो वो जो नेशनल pulse polio programme के कुछ पॉइंट हो गए जिसमें डेट बताई गई है कि क्या क्या हुआ था। बाकी यहाँ फंक्शनिंग हम अलग से देख लेते हैं कि क्या क्या जो फंक्शनिंग थी इस प्रोग्राम की। तो maintenance of community immunity each year by high quality national and sub national polio rounds. तो सबसे क्या है जो कम्युनिटी की जो इम्यूनिटी वगैरह है, ठीक है, तो उसको जो है मेंटेन किया गया था और high quality national and sub national polio rounds, ठीक है, तो राउंड्स वगैरह पोलियो राउंड्स वगैरह स्टार्ट किए गए थे जिसमें क्या है घर घर जाकर पोलियो वगैरह की दवा जो है दी जा रही थी। बाकी development environmental observation to detect the transmission of polio virus. तो हमने क्या है फिर बाद में जाके जो है एनवायरमेंटल ऑब्जर्वेशन शुरू किया जिसमें हमें ये पता चला कि जो ट्रांसमिशन है वो पोलियो वायरस का कैसे होता है, तो उन चीज़ों के ऊपर भी कंट्रोल किया गया था। Release guidelines for polio vaccination in March March 2014, ठीक है, तो इसकी जो गाइडलाइंस वगैरह हैं पोलियो वैक्सीनेशन की, तो ये मार्च 2014 में जो है रिलीज की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट देखें कि India switched from trivalent oral polio vaccine to the bivalent oral polio vaccine on April 25 2016, ठीक है। तो तो इंडिया क्या तो इंडिया ने क्या है ट्राइवेलेंट जो ओरल पोलियो वैक्सीन थी तो उससे क्या है फिर जो बाईवेलेंट जो ओरल पोलियो वैक्सीन है तो उस पर स्विच किया था, यानी ट्राइवेलेंट से बाईवेलेंट जो है ओरल पोलियो वैक्सीन को जो है यूज करना शुरू किया, ठीक है। और ये डेट दी हुई है कब शुरू किया था, यानी कब स्विच किया था, तो अप्रैल 25 2016 में ये डेट आपको याद रखनी है। एक और पॉइंट की हम बात करें identifying missing children from immunization process तो इसमें क्या है, फिर ये चीज़ भी देखी गई थी कि जो बच्चे हैं जो इम्यूनाइजेशन से रह गए हैं, ठीक है, जिन्हें क्या है वैक्सीन वगैरह नहीं दी गई है, तो ऐसे बच्चों को जो आइडेंटिफाई करना और बाद में उन्हें जो है इम्यूनाइजेशन की जो प्रोसेस है उसमें उन्हें ऐड करना। और फिर हम बात करें मॉनिटरिंग ऑफ वैक्सीन एफिकेसी, तो इसमें जो वैक्सीन की एफिकेसी वगैरह भी देखी गई थी कि वैक्सीन कैसा काम कर रही है, इफेक्टिव है या नहीं है, तो ये चीज़ भी मॉनिटर की गई। आ, सबसे लास्ट पॉइंट की हम बात करें फंक्शनिंग में, तो vaccine are always kept in cold areas to protect them from degrading. तो वैक्सीन जो हैं पोलियो की, उन्हें क्या हमेशा कोल्ड एरिया में रखा जाता है ताकि ये क्या है डिग्रेड ना हो, है ना। तो ये चीज़ है। तो जब भी आपके यहाँ पोलियो की वैक्सीन वगैरह पिलाने आए बच्चों को, तो आप देखना उनके पास कुछ बॉक्सेज टाइप के होते हैं, ठीक है। तो वो बॉक्सेज क्या है, कोल्ड बॉक्सेज होते हैं जिसमें क्या है वैक्सीन रखी हुई होती है, पोलियो ड्रॉप्स वगैरह उसमें प्रेजेंट होती हैं। तो वो क्या है कोल्ड बॉक्स में रखी जाती है ताकि वो जो ताकि वो जो है डिग्रेड ना हो पाए, ख़राब ना हो। तो ये कुछ इसकी फंक्शनिंग होगी। स्ट्रेटजीज की बात और कर लेते हैं यहाँ पे क्या स्ट्रेटजीज थी पोलियो एलिमिनेशन की। तो रूटीन इम्यूनाइजेशन, तो रूटीन इम्यूनाइजेशन किया गया था, यानी साल में दो बार जो है इम्यूनाइजेशन की जो प्रोसेस है पोलियो वैक्सीनेशन की वो की जाती है। तो इसमें ओरल पोलियो वैक्सीन्स भी आती हैं जो क्या है जीरो से एक साल तक के जो, यानी एक साल से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं, ठीक है, तो उनको जो ओरल पोलियो वैक्सीन्स दी जाती हैं और तीन डोज दिए जाते हैं, है ना। Supplementary immunization activities, house to house activity using polio pulse polio booth, है ना। तो इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं वो की जाती थी और इसी तरह की स्ट्रेटेजी बनाई जाती थी कि किस तरीके से जो है इम्यूनाइजेशन की जो प्रोग्रेस है वो क्या आगे बढ़ानी है। ऑब्जेक्टिव्स की और बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो to become largest polio programme initiative in the world. तो ऑब्जेक्टिव इसका क्या है बेसिकली कि हम क्या है सबसे जो लार्जेस्ट पोलियो प्रोग्राम इनिशिएटिव जो है हम वर्ल्ड में बन जाएं, ठीक है, जिसने क्या है जो पोलियो प्रोग्राम का जो इनिशिएटिव है वो सबसे बड़ा जो है कहाँ पे इंडिया में ही है। तो ये इसका एक ऑब्जेक्टिव था। सेकंड हम बात करें तो continue heavy screening and evaluation process. तो हम क्या है जो हैवी स्क्रीनिंग और जो एवेल्यूएशन प्रोसेस है तो उसको जो है कंटिन्यू रख सकें। बाकी एनजीओ वगैरह स्टार्ट करें इससे रिलेटेड, और to improve the quality of services, services की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करना, to boost to boost pulse polio immunization programs, ठीक है। तो ये जो प्रोग्राम है पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, तो इसको भी जो है बूस्ट करना है, इसका ऑब्जेक्टिव है। आउटकम्स की हम और बात कर लेते हैं। India was declared as a pulse free nation by W H O on twenty seventh March two thousand fourteen, ठीक है। तो इंडिया का जो है पोलियो फ्री नेशन कब डिक्लेयर किया गया था, तो डब्ल्यू एच ओ ने उसे ट्वेंटी सेवेंथ मार्च टू थाउजेंड फोर्टीन में उसे जो है पोलियो फ्री नेशन जो है डिक्लेयर किया था। और सेकंड पॉइंट की बात करें, no case of polio has been identified for more than three years since the last treatment was identified on thirteen January two thousand eleven. तो बाद में जो है ट्वेंटी सेवेंथ मार्च दो हज़ार चौदह के बाद तो हमें कोई भी पोलियो का केस हमें देखने को नहीं मिला था, ठीक है। और उसके बाद क्या है, सबसे लास्ट हम ट्रीटमेंट की बात करें, ठीक है, जो पोलियो का ट्रीटमेंट किया गया था तो वो थर्टीन जनवरी दो हज़ार इलेवन।
तो वो जो है थर्टीन जनवरी 2011 है। और लास्ट पॉइंट की हम बात करें polio free nations credit goes to various NGOs, ठीक है। तो जो पोलियो फ्री नेशन है तो इसमें काफ़ी अलग-अलग जो है, अलग-अलग जो है एन जी ओज वगैरह, बाकी मीडिया सेलिब्रिटीज ने भी इसे काफ़ी प्रमोट किया गया था और बाकी प्रोग्राम्स को अलग-अलग जो है, तो इन सभी ने मिलकर जो है पोलियो की जो वैक्सीनेशन है उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है अपना जो, तो इन सभी ने, तो इन सभी का जो क्रेडिट है वो जाता है पोलियो फ्री नेशन बनाने में, ठीक है। और बाकी, और बाकी लोगों को अवेयरनेस वगैरह फैलाना, बाकी लोगों को अवेयर, और बाकी और ये एन जी ओस मीडिया और जो सेलिब्रिटीज वगैरह हैं तो इन्होंने प्रमोट तो किया ही प्रोग्राम को, साथ में क्या है लोगों को अवेयर भी किया था कि पोलियो, कि पोलियो की वैक्सीन वगैरह कितनी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है पोलियो से रिलेटेड हैं, तो इसे हम बोलते हैं pulse polio programme. तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए तो ये नेक्स्ट हमारा प्रोग्राम आता है, Unit-3 में, अ, तो ये हमारा national programme for prevention and control of deafness. Deafness का मतलब होता है बहरापन, ठीक है, कि बहुत सारे लोग क्या उम्र के साथ साथ कम सुनने लगते हैं, तो ये मोस्ट कॉमन सेंसरी प्रॉब्लम होती है, आ, कम सुनना। तो ये होता है हमारा डीफनेस और हियरिंग लॉस भी बोल सकते हैं इसे। तो ये हमारा मोस्ट कॉमन सेंसरी प्रॉब्लम है। तो इसके लिए क्या है national programme for prevention and control of deafness जो है लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें देखेंगे, ज़्यादा आपको डिटेल जाने की जरूरत नहीं है। तो prevention and control programme for deafness was developed by government of India, ministry of health and family welfare, ठीक है। तो government of India and ministry of health and family welfare के द्वारा इस प्रोग्राम को जो है, आ, डेवलप किया गया था, डीफनेस कंट्रोल प्रोग्राम। और 63 million people in India distressed by this issue, ठीक है। तो 63 मिलियन पीपल्स जो इंडिया में इस प्रॉब्लम से जो है, यानी इस इश्यू से जो है डिस्ट्रेस्ड, ठीक है, यानी ग्रसित हैं। तो ये हो गए हमारे, हाँ, बेसिक इसका इंट्रोडक्शन। कंपोनेंट्स की बात करते हैं जल्दी से। तो कंपोनेंट्स में क्या है, अ, इस प्रोग्राम के कंपोनेंट्स क्या हैं, तो एक तो सर्विस प्रोविजन है। तो सबसे पहले ये जो प्रॉब्लम है डीफनेस की, तो इसको अर्ली डायग्नोसिस करना, यानी जबकि इंसान धीरे-धीरे थोड़ा सा उसकी डाउन हो जाती है सुनने की क्षमता, तो क्या है अर्ली डायग्नोसिस, पहले ही इस चीज़ को जो है हमें पता लगा लेना चाहिए, यानी डायग्नोस कर लेना चाहिए, उसके बाद उसे ट्रीटमेंट वगैरह देना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गया अर्ली डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट वाला सिस्टम, तो ये हमारा पहला हो गया। सेकंड अब बात करें awareness generation through IEC activities. तो अगर हम अवेयरनेस जो फैलाते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले क्या है अवेयरनेस से क्या होता है कि जो हियरिंग यानी सुनने की जो क्षमता रहती है, यानी ऐसा होता है कि सुनने की क्षमता ऐसे कम होती है कि या तो किसी एक कान से हमें कम सुनाई देता है, दूसरे से ठीक ठाक सुनाई देता है, या फिर हमें दोनों से कम दूर सुनाई देता है, या फिर एक से या एक से ज़्यादा सुनाई दे रहा है, एक से कम दे रहा है। तो इस तरह से क्या है हियरिंग इम्पेयरमेंट हो जाता है। तो इसमें क्या है, अगर हम अवेयर कर देंगे लोगों को तो लोगों को पता चल जाएगा कि हमें जो कम सुनाई दे रहा है। बहुत सारे लोग क्या है, अ, उन्हें एक कान से कम सुनाई देता है तो वो उसे हल्के में ले जाते हैं, उन्हें लगता है कि कुछ नहीं, वैसे ही थोड़े बहुत टाइम के लिए हो रहा होगा फिर सही हो जाएगा, लेकिन धीरे धीरे उन्हें इसकी आदत पड़ जाती है तो वो भूल जाते हैं। तो इससे क्या है, अगर हम अवेयर कर दें लोगों को पहले से कि अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपके साथ होती है तो आपको जांच करवानी है, ठीक है। तो इससे क्या है अर्ली डिटेक्शन जो है हो सकता है हियर इम्पेयरमेंट का। और जो बच्चों वगैरह में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो बच्चों में क्या है इस जो हियरिंग इम्पेयरमेंट है तो इसको जल्दी डिटेक्ट किया जा सकता है अवेयरनेस से।
सो, इसकी वजह से क्या है जो केसेज हैं तो वो क्या है टाइम रहते हुए इस तरह के जो केसेज हैं उन्हें जो ट्रीट किया जा सकता है और इससे जो जो डीफनेस वगैरह की प्रॉब्लम है इसको भी जो है एलिमिनेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम कैपेसिटी बिल्डिंग पे जो है फोकस करते हैं। इसमें यानी आ, इसका तीसरा कंपोनेंट है तो in relation to audiometric facilities for the district hospital, neighbourhood health centres and primary health centres, ठीक है। तो हम क्या है कैपेसिटी बिल्डिंग यानी जहाँ पे जो है ट्रीटमेंट वगैरह या जो है इलाज वगैरह जहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा तो वहाँ पे जो फैसिलिटीज वगैरह हैं, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो गया, जो नाइबरहुड हेल्थ सेंटर्स हो गए या प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हो गए, तो इनकी जो कैपेसिटी है उसको भी हम बिल्ड कर सकते हैं। तो ये हमारा थर्ड कंपोनेंट हो गया। फोर्थ की हम बात करें man power training and development. Medical college के जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स वगैरह रहते हैं तो उनके द्वारा पहले नॉर्मल स्टाफ है तो उसको जो है ट्रेन करना चाहिए, यानी ग्रास रूट यानी ग्रास रूट लेवल्स उन्हें जो है ट्रेन करना चाहिए, उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करानी चाहिए, जिसमें उन्हें बताना चाहिए कि कैसे प्रिवेंट करना है, अर्ली डिटेक्शन कैसे करते हैं और ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। अगर कोई भी हियरिंग इम्पेयरमेंट का या फिर डीफनेस का कोई केस आता है तो उसे जो है हमें कैसे हैंडल करना है, ठीक है। तो ये चीज़ होगी। तो यहाँ पे क्या है इसके चार बेसिक कंपोनेंट है जो आपको याद रखने हैं, तो हेडिंग याद कर लेना और बाकी थ्योरियाँ बना के भी लिख सकते हो, ठीक है। तो अब इसके फंक्शंस की और बात कर लेते हैं। तो development of human resources for ear treatment services, ठीक है। तो ह्यूमन रिसोर्सेज को डेवलप करना ईयर ट्रीटमेंट सर्विसेज के लिए। बाकी इंस्टीट्यूशनल जो कैपेसिटीज हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में उसको भी डेवलप करना है ना, और पब्लिक अवेयरनेस को प्रमोट करना, जो मैन पावर है, ठीक है, तो उन लोगों को जो है ट्रेनिंग ट्रेनिंग वगैरह देना ताकि वो पेशेंट को ज़्यादा अच्छे से जो है हैंडल कर पाएँ। और बाकी स्क्रीनिंग, अर्ली डायग्नोसिस और मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें जो बेसिक चीज़ें हैं, तो इन सभी को जो है तो इन सभी चीज़ों के ऊपर भी ये जो प्रोग्राम है वो हमारा फोकस करता है। ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो early detection, diagnosis and treatment, ठीक है, तो ये होगी बेसिक सी चीज़। Prevent the avoidable loss of hearing due to illness. कई बार क्या लोग बीमार हो जाते हैं जिसकी वजह से क्या है जो उनकी हियरिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाती है, तो इस चीज़ को भी प्रिवेंट करना इसका ऑब्जेक्टिव होता है। Treat individuals of all ages group suffering from deafness medically, ठीक है, तो सभी एज ग्रुप में क्या ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिल सकती है, तो सभी एज के जो इंडिविजुअल्स हैं तो उन सभी को जो है ट्रीटमेंट वगैरह प्रोवाइड कराना जो क्या है डीफनेस वगैरह से जो है ग्रसित है। नेक्स्ट आता है construct hearing aid using digital signal process. तो जो डिजिटल सिग्नल प्रोसेस रहती है तो इसकी वजह से क्या है हम जो एक हियरिंग एड जो प्रोवाइड करा सकते हैं लोगों को। फिफ्थ पॉइंट की हम बात करें identification of health care facilities and operations at the primary, middle and tertiary levels. तो हम क्या कर सकते हैं कि जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज हैं तो उनको आइडेंटिफाई करके उनके जो ऑपरेशंस हैं जैसे primary, middle and tertiary levels, तो उनको हम जो है अच्छे तरीके से उन्हें ऑपरेट कर सकते हैं और फैसिलिटी वगैरह को भी हम बढ़ा सकते हैं और उन, उनमें कोई प्रॉब्लम है तो उन्हें जो आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। तो ये इसके बेसिक ऑब्जेक्टिव्स हो गए।
नेक्स्ट इसके आउटकम क्या क्या हमें मिले, तो सबसे पहले तो जो हियरिंग इम्पेयरमेंट है, तो जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है उनकी जो संख्या है उसमें कमी देखने को मिली, ठीक है, यानी ट्रीटमेंट सक्सेसफुल रहा। बाकी जो reduction in range of different ear conditions and hearing impairment, तो हियरिंग इम्पेयरमेंट में तो जो है रिडक्शन हमें देखने को मिला ही, और बाकी अलग से जो ईयर से रिलेटेड जो अलग अलग कंडीशंस हैं, डिजीज वगैरह हैं, तो उसमें भी जो है हमें रिडक्शन देखने को मिला है। थर्ड पॉइंट की हम बात करें increase availability of hospital and treatment facility, तो इस प्रोग्राम की वजह से क्या है हॉस्पिटल्स में जो अवेलेबिलिटी है और जो ट्रीटमेंट फैसिलिटी है वो भी क्या है बढ़ी। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें improved improved support network for the hearing impaired, तो अलग अलग तरह के जो सपोर्ट नेटवर्क जो है इम्प्रूव किए गए जो हियरिंग इम्पेयर्ड से रिलेटेड जो पेशेंट है उनके लिए। और फिफ्थ पॉइंट की हम बात करें कि increase capacity building to ensure better treatment and facilities at the district hospitals. तो बाकी सबसे लास्ट पॉइंट में तो यही है कैपेसिटी बिल्डिंग को जो इंक्रीज किया गया जिससे क्या है बेटर ट्रीटमेंट और जो फैसिलिटीज हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में, तो उन चीज़ों को हम इंश्योर कर सकें। तो ये इसके आउटकम्स हमें देखने को मिले इस प्रोग्राम के। National Deafness कंट्रोल programme के अंदर ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो ये हो गया हमारा टॉपिक।